अडानी ग्रुप ने एक बार फिर किया कामाल क्या हिंडन बग की रिपोर्ट का नहीं हुआ असर सिर्फ एक हफ्ते में अडानी ग्रुप ने किया कमबाद कहते हैं दिन बदलते देर नहीं लगती और जब कुछ अच्छा होना होता है तो माहोल कैसा भी हो अच्छा हो करी रहता है अडानी ग्रुप के सबसे बड़ी कमपनी के साथ यह बात पूरी तरह से ठीट बैट रही है आठ दन के बाद जब शेयर बाजार कमपनी नौवे दिन खुला तो अडानी ग्रुप के फ्लाक्षिप कमपनी अडानी इंटर्प्राइज के शेयरों की ज्यादा अच्छी श्रुवात नहीं थी लेकिन बाजार खुलने के करीब एक सो पांचवे मिनट में कमपनी का शेयर 25 फीजदी की तेजी के साथ भाग रहा था जी हां ये कोई सपना या मजाथ नहीं है इस दौरान अडानी इंटर्प्राइज की कमपनी को करीब 45,000 करोड रुपए का फायदा हुआ है मौचोदा समय में कमपनी का शेयर करीब 15 फी कमपनी के शेयर में 24 जनवरी के बाद से 50 फीजदी से जादा की गिरावट देखने को मिल चुकी थी आज के आकड़ों पर बात करें तो कमपनी का शेयर आज सुभा 9 बच कर 15 मिनट पर 1568 रुपए पर मामुली गिरावट के साथ ओपन हुआ और कारोबार के 105 मिनट बीत जा 14 बच कर 5 मिनट पर कमपनी का शेयर 15 फीजदी की तेजी के साथ 803 रुपए पर कारोबार कर रहा है वहीं दूसरी और कमपनी के मार्केट कैप की बात करें तो कुछ ही मिनटों में कमपनी को 45,000 करोड रुपए का फायदा हुआ है आकड़ों के अनुसार एक दिन पहले कमप 2 करोड रुपए पर आ गया इसका मतलब है कि कमपनी के मार्केट कैप में सुबा साड़े ग्यारा बजे 44,000 करोड रुपए पर आ गया बास्तम में तो गौतम अडानी की और से लोन की प्रीपेमेंट और अडानी ट्रांसमीशन को ही तिमाही नतीजों में प्रॉफिट की ख चैरों में 500 फीजी पर अपर सरकिट लगा हुआ है आपको कैसी लगी खबर हमें कमेंट करकर अपनी राय जरूर दीजेगा धन्यवाद